सब्सक्राइब कीजिए टेकन और व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज के इस वीडियो में हम करेंगे स्पीड टेस्स कंपारिजन सामसंग ग्यालक्सी एम 20 और ओनर 8x के बीच ग्यालक्सी M20 में हमें मिलता है एक जना 7904 प्रोसेसर के साथ 4GB का राम जहां और 8x में हमें मिलता है हाई सिलिकन करें 710 के साथ 6GB का राम पहले हम दोनों ही फोन के बाउट रिंग्स में जाके चेक कर लेते हैं Android वर्शन और जैसे आप देख सकते हैं के दोनों में चल रहा है Android 8.1 ओडियो तो टेस्स को स्टार्ट करेंगे फोन की बूटिंग टेस्से और दोनों ही फोन में चले जाते हैं रिस्टार्ट स्क्रीन और लेके आते हैं हमारा stopwatch stopwatch को यहां से चला लेते हैं और दोनों फोन को एकदम सेम टाइम पर रिस्टार्ट करेंगे इन 3,2,1 गो ओके दोनों ही फोन रिस्टार्ट हो रहा है और क्लॉक पर जब 5 सेगंद्स हुआ था तब हमने दोनों को रिस्टार्ट किया है तो नाव 2 सगंद के बाद ऑनर भी बूट हो गया तो यहां से stopwatch को साइड में रख लेंगे और जैसे आप देख सकते हैं कि दूसरे speed test की तरह आज भी हमारे पास है कुछ daily using और social apps जैसे phone, camera, instagram, twitter, facebook, google maps, adobe premiere clip जिसमें हम दोनों फोन की GPU rendering speed चेक करेंगे, shopping apps जैसे amazon और flip card, एक light weight game, दो heavy games और clock app जिसमें हम पूरे test के time stopwatch चला के रखेंगे दोनों ही phone में, test शुरू करने से पहले जैसे आप देख सकते हैं कि दोनों ही phone same wifi network से connected है, दोनों में location या फिर GPS on है, और दोनों फोन की background memory में कोई भी applications running नहीं है, और तो test को start करेंगे clock app में जाके और दोनों में stopwatch को चला जालेंगे, ओके तो next चले जाते है phone app पे, और phone app एक सगन पहले लोड हुआ honor में, तो next है camera, camera app almost same time पे लोड हुआ दोनों फोन में, चलते है Twitter पे और Twitter को यहां से चला लेते है, Twitter almost same time पे लोड हो गया दोनों फोन में, now latest speeds को refresh कर लेते है, home पे tap करके, latest post थोड़ा पहले refresh हुआ honor में, now चलते है Instagram पे, और Instagram को चला लेते है, in 3, 2, 1, Instagram एक सगन पहले लोड हुआ galaxy में, चले जाते है Facebook में और Facebook को यहां से चला लेते है, Facebook को लोड करने में almost same time लिया दोनों फोन ने, okay तो यहां से वापस चले जाते है, home screen में और चला लेते है Google Maps, जैसे आपने देखा Google Maps का लोडिंग टाइम almost same है, पर honor में थोड़ा पहले लोड हुआ हमारा location पर डिफरेंस एकदम नेगलिजिबल है, anyways, now चले जाते है Adobe Premiere Clip, और Premiere Clip में हम वही same 1 minute के clip को दोनों फोन में इंपोर्ट कर लेंगे, और clip settings में जाके 50% slower करके यहां से back करके share पर टैप कर लेंगे और select कर लेते है safe to gallery और 1080p को select करके लेके आते है हमारा stopwatch और यहां से stopwatch को भी चला लेते है, ना दोनों फोन के GPU rendering स्टार्ट करेंगे continue पर टैप करके in 3, 2, 1, go! ओके तु रेंडरिंग स्टार्ट हो गया है और ना हम वीडियो को fast forward कर देंगे पर आप देख पाएंगे दोनों फोन की rendering speed दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि और 8X के कीरियन 710 काफी ज्यादा fast है Samsung की Exynos processor से क्यूंके और ने rendering को almost complete कर लिया है जहां Galaxy में test चल रहा है around 50-55% में और ने test को खतम कर लिया है 3 minute 10 seconds में और अभी देखते हैं कि M20 को कितना time extra लगता है rendering test को complete करने में फाइली M20 ने test को खतम किया exactly 5 minutes 10 seconds में और राइट ना हम यहां से stopwatch को हटा देंगे और दोनों ही phone में इसी same screen पे रखके home button पे tap करके चले जाएंगे home screen पे और continue करेंगे हमारा speed test subway surfers को चला के तो यह दोनों ही phone में exactly same time पे load हुआ सब वे surfers anyways नाव यहां से एक match चला के directly home button पे tap कर देंगे game को background में pause रखके और ना हम चले जाएंगे PUBG में और PUBG को चला लेते हैं in 3, 2, 1 और तो नाव देखते कि कौन सा phone में पहले आता है PUBG का main menu और में पहले लोड हो गया PUBG और more than 10 seconds के बाद galaxy ने भी लोड कर लिया PUBG एनवेस तो अगेन यहां से हम PUBG को background में रखके home button पे tap करके चले जाएंगे हमरे shopping apps में और Amazon को दोनों ही phone में चला लेते हैं Amazon का main home page almost same time पे load हुआ दोनों phone में तो नाव चले जाते है flip card में flip card को load करने में again same time लिया दोनों phone ने तो finally चलाते है Asphalt 9 और इसे चला के देखते है कि किसमें पहले load होता है Asphalt की main menu दोसों जैसे आपने देखे Asphalt की main menu दोनों नहीं exactly same time पे load कर लिया और यहां से directly चले जाता ही home screen पे और यहां पर में देख सकते कि हमने पूरे टेस्के टाइम सारे application को background में रखे थे तक अभी हम देख पाए दोनों phone में इसे किसी RAM management है better तो RAM management start करते एक लॉक अप से और जैसे आप देख सकते कि stopwatch अभी भी दोनों phone में चल रहा है next phone app और phone app running है दोनो phone में next camera camera app galaxy नहीं restart किया है जा Honor में camera app running है यहां से वापस home screen में जाके Twitter को यहां से चला लेते है okay so Twitter again दोनों ही phone में running है next चलाता है Instagram now Instagram running है दोनों phone की background memory में दोस्तों दोनों phone की RAM management से I'm very impressed क्योंकि जैसे आप देख सकते के Facebook Google Maps Adobe Premiere Clips सब्वे सरफर्स हर एक application दोनों ने ही रखा है अपने memory में और ना ही सिर्फ यह application बलके PUBG को चलाने के बाद हमें दोनों में ही मिल गया है PUBG का main menu shopping apps में चले जाते हैं और Amazon को यहां से चला लेते है Amazon running है दोनों ही phone में और नाव चले जाते है flip card में Amazon की तरह flip card को भी दोनों ही रखा है अपने memory में तो फाइल ही चलाता है Asphalt 9 जैसे आप देख सकते के Asphalt की main menu हमें हमें मिला है दोनों ही phone में तो अगर बात करें performance की दिन दोनों फोन की app opening time में मुझे कही पर ज्यादा difference दिखाई नहीं दिया है और अगर बात करें GPU rendering की सब्सक्राइब कर लिजिए इसे के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और यहीं ताज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए इसके साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में